नवशकार मैं हूँ सूख्रते ईरोय चैटर जी और बोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है प्रियंका चोपडा हाल ही में जाने माने अमेरिकन अक्टर फिल्म मेकर डैक्स शेफर्ड के पॉडकास आर्म चेर एक्सपर्ट के शो में अपनी परसनल लाइफ के कुछ जरूरी फैसलों पर चर्शा करते हुए दिखाई दी रसमोके पर उन्होंने खुलकर असबात की भी जानकारी दी कि उन्होंने अपनी मां की सला पर अपने एग्स फ्रीज कराये थे उन्होंने बताए कि अपनी तीसवे साल में लिए गए से नरने की वज़े से उन्हें जीवन में कई आजादी भी मिली प्रियंका भी 40 साल की और सिंगर एक्टर निक जोनस के साथ एक खुशहाल मैरड लाइफ जी रही है हाली में एक फ्रीजिंग तक्नीक से उन्हें बेटी भी हुई जिसका राम मालती मेरी चोपड़ा जोनस है सबसे पहले जानते हैं कि आखिर ये एक फ्रीजिंग है क्या एक फ्रीजिंग एक मेरीकल प्रक्रिया है जिसमें एक महिला के पास ये विकल्प होता है कि वो बच्चे पैदा करने की उम्र निकल जाने के बाद भी सरोगेसी से अपने बच्चे को जन्म दे सकती है दरसल जैसे जैसे उम्र बढ़ती है महिलाओं में अंडे की क्वालिटी घटती जाती है ऐसे वे महिला बच्चे को जन्म तो देना चाहती है लेकिन सिचोईशन की वज़े से प्रेगनेंट नहीं हो सकती तो ऐसी महिलाओं के लिए एक फ्रीजिंग तक्नीक काफी सुवधा जनक और से विकल्प है एक फ्रीजिंग को लेकर महिलाओं के मन में अक्सर ये सवाल आता है कि आखर इसे कब तक फ्रीज किया जा सकता है और इस पर कितनी लागत या कितने रुपय खर्च होते है तो आपको बता दें एक फ्रीजिंग के माध्यम से जमे हुए अंडे को 10 साल या उससे जादा वक्त तक बरकरार रखा जा सकता है इससे अंडे की गुडवत्ता में किसी भी तरह की श्रती नहीं होती वह अगर भारत की बात करें तो नई तकनीक होने के कारण अंडा यानि की एग या एंब्रियो फ्रीज करने की प्रक्रिया काफी महंगी है एक फ्रीजिंग की पूरी प्रक्रिया का खर्च औसितन 50,000 से 1,000,000 रुपय तक के बीच का हो सकता है अंडे फ्रीज होने के बाद उन्हें फ्रीज इस्तती में बनाया रखने के लिए भी एक वार्शिक शुल्क होता है और ये शुल्क हर साल 15,000 से 30,000 रुपय की बीच हो सकता है ये कीमत एक औसत कीमत और अंतिम लागत आप जिस क्लीनिक से इलाज करवा रही है उस पर भी निर्भर करता है एक क्लीनिक से दूसरे क्लीनिक की और यहां तक की भारत के अलग-अलग शेहरों की कीमत अलग हो सकती है अंडा या ब्रून फ्रीजिंग की कीमत इस बात कर भी निर्भर करती है कि आप कितने सालों तक इन्हें फ्रीज करके रखना चाते हैं फिल्हाल इस वीडियो में इतना ही वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें